हेलो फ्रेंड्स, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं ब्रेड से नाश्ता बनाने वाली हूँ। ये नाश्ता बहुत हेल्दी भी है क्योंकि मैंने इसे बहुत कम तेल में बनाया और ऊपर से ये नाश्ता क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट है और इसे बनाना भी बहुत आसान है और बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। तो आइए दोस्तों बना लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है। तेल गर्म हो चुका है तो अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर एक छोटा चम्मच जीरा, एक इंच इसके अंदर कटा हुआ अदरक डाल देंगे, दो हरी मिर्च काट कर डाल देंगे। हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हम इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो अदरक हरी मिर्च फ्राई हो चुके हैं तो मैंने अब इसके अंदर एक प्याज डाला है। एक मैंने मीडियम साइज़ के प्याज को छोटा छोटा काट कर इसके अंदर डाला है। और अब हम इसे भी हल्का सा फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। प्याज फ्राई हो चुके हैं तो अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ आलू। तो मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू को ग्रेट कर लिया, उसके बाद डाला। आप चाहें तो आलू को मैश करके भी डाल सकते हैं। और अब मैं इसके अंदर डाली स्वाद अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर, साथ में आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च या नॉर्मल लाल मिर्च भी आप डाल सकते हैं। साथ में एक छोटा चम्मच मैंने इसके अंदर अमचूर डाला है, आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम लास्ट में इसके अंदर डालेंगे धनिया की पत्ती। तो मैं तीन बड़े चम्मच कटी हुई धनिया की पत्ती डाल रही हूँ। धनिया की पत्ती डालने के बाद भी इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा आलू का मसाला बनकर तैयार हो गया है, इसे हम साइड में रख देते हैं। और अब हम एक बोल या फिर कोई बर्तन लेंगे, उसमें डाल देंगे एक कप बेसन और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप सूजी भी डाल सकते हैं, लेकिन आपको इसके अंदर महीन वाली सूजी डालनी है। साथ में मैंने इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाला है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और अब मैं डाल रही हूँ अजवाइन। तो ये मैं आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ। अजवाइन को दोनों हथेलियों के बीच रख के क्रश कर लेंगे, उसके बाद डालेंगे। ऐसा करने से टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। और अब हम सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो मैंने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है और अब मैं इसके अंदर पानी डाल के इसका घोल तैयार करूँगी। तो एक साथ पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और दूसरे हाथ से चलाते जाएंगे। ऐसा करने से इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे, इसलिए इस बात का ध्यान रखना है कि एक साथ बहुत सारा पानी नहीं डालेंगे, वरना बहुत ज़्यादा इसके अंदर गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका घोल तैयार कर लिया है। मैंने इसके अंदर लगभग डेढ़ कप पानी डाला है। ये जो हमारा बैटर है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। और लास्ट में मैंने इसके अंदर धनिया की पत्ती डाली है। इससे जो हमारा नाश्ता है वो देखने में ज़्यादा अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने इसके अंदर थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल दी है। तो बेसन का बैटर बनकर तैयार है। और अब मैंने ये कुछ ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं। सबसे पहले मैंने दो ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं।
इनके ऊपर जो हमने आलू का मसाला बना के तैयार किया था, उसे इस तरीके से डाल देंगे और उसके बाद हमें आलू के मसाले को इन ब्रेड स्लाइसेस के ऊपर अच्छे से स्प्रेड करना है। इनकी एक पतली सी लेयर हम इसके ऊपर लगाएँगे। बहुत ज़्यादा आलू के मसाले को नहीं लगाएँगे, पतली पतली लेयर ही हमें दोनों स्लाइसेस के ऊपर लगा देनी है। मैंने दोनों ब्रेड स्लाइसेस के ऊपर आलू के मसाले को अच्छे से लगा लिया है और अब हमें इसे सेकना है। इसके लिए मैंने तवा लिया है। तवे को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे, उसके बाद इसके ऊपर डालेंगे तेल। तेल हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। अगर आप नॉन स्टिक पैन पर इसे सेकते हैं तो कम से कम तेल में इसे बना सकते हैं। मैंने लोहे का तवा लिया है, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा तेल डाला है। तेल को अच्छे से फैला लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, जिन ब्रेड स्लाइसेस पे हमने आलू के मसाले को लगाया है उसे इस तरीके से बेसन के घोल में डिप कर लेंगे। तो हमें दोनों साइड बेसन लगाना है। उसके बाद इसे गरम तवे के ऊपर रख देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे। अब इस साइड से सिकते हुए इसे दो मिनट हो गए थे तो मैंने इसे पलट दिया है। अब दूसरी साइड से भी इसे सेक लेंगे। बहुत ज़्यादा देर हमें एक साइड नहीं रखना है इसे। जैसे ही दो मिनट हो जाएँगे तो हम इसे वापस से पलट देंगे, क्योंकि हमें इसे गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक सेकना है और एक जैसा सेकना है, इसलिए हमें इसे पलटते हुए सेकना है। तो मैंने इसे दो से तीन बार पलटते हुए सेक लिया है और जो ये हमारी ब्रेड है वो काफ़ी गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो चुकी है और बहुत ही अच्छे से ये सीख चुकी है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो नाश्ता है वो बहुत टेस्टी बना है और हेल्दी भी है। और अब मैं इसे आपको काट कर दिखाऊंगी कि ऊपर से किस तरीके से क्रिस्पी बना है और अंदर से सॉफ्ट और मसालेदार है। आप इस रेसिपी को घर पे ट्राई करिएगा और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।